अभी सलमान भाई की movie होती है ना, एक से टाइगर होता ना, तो उनकी चार बार एंट्री होती है, चारों सॉलिड होती है। हेलो माँ के लाडलो और पापा की परियो, मैं हूँ आमिर, ये है CineMaKi. मैंने pathaan के लिए अपनी कुर्सी की पेटी इतनी कस कर बांध ली थी कि मैं भूल ही गया था कि मुझे घर पर फीवर से डाउन होकर नहीं बल्कि सिनेमा हॉल में जाकर अपनी पेटी बांधनी थी। तो खैर, shahrukh khan के एक अच्छे फैन, एडमायरर और एक movie लवर की तरह मैं इस film को देखने गया और जो मैंने एक्सपीरियंस किया वो मेरे लिए कोई सरप्राइज नहीं था। Now to make it clear, मैं आज के srk का फैन हूँ, लेकिन मैं अर्ली नाइंटीज़ के srk का सुपर फैन हूँ। Anyways, it was just a random thought. Now for a fact, Pathaan is a shahrukh khan show, उसमें कोई भी डाउट या कंफ्यूजन नहीं है। His look, his body, his presence, his action, his romance, his humour, his dialogue बाजी, his dance, his call back to his famous dialogue of Kiran and his यानी कि the Khan's comeback, it's all about him. उसके अलावा इस film में कुछ नया नहीं है ऑडियंस को ऑफर करने के लिए। इससे पहले कि आप मुझे कैंसिल कर दें, just listen me out. Spy on a mission to stop a terrorist who once was a spy who turned rogue, and we are fighting Pakistan, the safest villain again. ये कहानी का मोटा मोटा स्टोरी लाइन, जहां हमारे pathaan के लिए जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो बहुत ही ज्यादा आसान हो जाते हैं, जिसके चलते वो पंप जो है ना वो थोड़ा कम फील होता है। In fact a very mini spoiler, जो कि स्पॉइलर की तरह काउंट भी नहीं होगा क्योंकि इस film में स्पॉइल करने लायक कुछ है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आपको अभी तक सब पता चल गया होगा अगर नहीं था तो। सो क्लाइमैक्स में जो डेटोनेटर वाला सीन है, that was dumb enough and the easiest conflict which was resolved by Pathaan. ऐसा लग रहा था कि हम किसी गेम में लेवल टेन खेल रहे हैं, लेकिन उसकी जो एफिशिएंसी थी वो लेवल वन वाली थी। In fact most of the scenes of the film felt like कि yrf के जितने भी एक्शन फिल्म्स थे उन सबको उठा के रिक्रिएट करके सीन बना के इस film के स्क्रिप्ट में डाल दिया गया है। कुछ कुछ सीन्स तो हमें फॉरेन फिल्म्स की भी याद दिलाई थी जो ऑब्वियसली yrf ने नहीं बनाई। वैसे शायद किसी को इस film के स्टोरी से वैसे उम्मीद भी नहीं थी कि कुछ यूनिक या कुछ अलग या टोटली डिफरेंट हमें देखने को मिल जाएगा। ना ही ये film अपने teaser या trailer से ऐसा कुछ प्रेटेंड करते दिख रही थी। So it's clear of the charges here. The dialogues are very heavy, बोले तो फिल्मी, जो कि इस यूनिवर्स के लिए नया नहीं है। तो हम कौन सा गैंग्स ऑफ वासेपुर देखने गए थे कि बड़ा रियलिस्टिक डायलॉग और गाली गलौज चाहिए, हमें भी भारी भरकम डायलॉग बाजी देखनी थी। सो वहां भी कोई खास शिकायत नहीं है मुझे। I am just saying the VFX of the film was not very top notch, it was मतलब ठीक है, लेकिन कोई ना, the swag was enough to cover it up. Cinematography यानी कि विजुअल्स मुझे काफी तगड़े लगे। दो गाने दोनों सॉलिड में, मॉर्निंग नौ बजे वाला शो गया था तो ऐसे भी चार पांच रो ही भरी हुई थी, कोई हिल भी नहीं रहा था, तो डांस करना तो बहुत ही दूर की बात है। सो नहीं किया। एक्शन सीन्स और उनकी कोरियोग्राफी जो थी वो काफी अच्छी लग रही थी। एडिट भी मुझे बहुत अच्छा तो नहीं लगा, बट जारिंग भी नहीं लगा। कुछ एक आध शॉट्स को छोड़ दे तो they were all good. The performances by the supporting actors were not the strongest, but बुरा कहीं से भी नहीं था। Deepika looks and acts really cool, and उन्हें लास्ट में गन चलाने वाला सीन दिया है, तो बस वो आई कैंडी या फिर हनी ट्रैप के तौर पे इस film में नहीं है। She has a little bit more to do, and John is a perfect yrf villain to be honest. Film कमाई के रिकॉर्ड्स तोड़ रही है and I am very happy and excited as a fan, लेकिन as an audience who loves watching good movies, I expect a better story with more believable scenes. बस रिप-ऑफ्स नहीं देखने हैं मुझे कोई अच्छे तगड़े सीन्स के, जो यहाँ पे कंप्लीट होते भी नहीं देखते या कैसे हो रहे हैं वो भी नहीं दिखाई देते हैं। बस लगता है कि हाँ ये यहाँ का है, ये यहाँ का है, यहाँ पे इस तरह से दिखाया जा रहा है जोड़ के, मतलब नहीं, a much more quality story telling and film making as a whole, वो चाहिए मुझे जो यहाँ मुझे मिसिंग लगा। So as that audience I felt कि ये जो movie है थोड़ी over hyped and a bit let down, but honestly I enjoyed it at moments. मैं चीख रहा था, चिल्ला रहा था, सीटी मारनी नहीं आती, लेकिन I was clapping out loud. Yeah. And I extremely loved and enjoyed the moment जहाँ टाइगर और pathaan स्क्रीन शेयर करते हैं। उनकी केमिस्ट्री भी काफ़ी स्मूथ लगी मुझे। एक एक पल को ऐसा लग रहा था कि दोनों एक दूसरे को थोड़ा रफ एंड टफ दिखाने के लिए ओवर एक्ट कर दे रहे हैं, but I think it's just me. And जहाँ पे वो लोग मिलते हैं वो सीन जितना इंटेंस था उसके मुकाबले उनके एक्सप्रेशंस थोड़े अलग लग रहे थे। वो बंदूक चला रहे हैं, बड़े बड़े बंदूकें हेलीकॉप्टर की तरफ, लेकिन उनका चेहरा देखकर ऐसा लग रहा है कि अपनी हीरोइन को डांस करते हुए देख रहे हैं, like a proud daddy lover. या all in all it's a very good entertainer with a सीटी मार एंड गला फाड़ एंट्रीज। लेकिन एक फैक्ट और कि pathaan की एंट्री से ज्यादा इफेक्टिव मुझे जॉन और टाइगर की एंट्री लगी। अगर आपको भी ऐसा लगा तो मुझे कमेंट्स में बताना प्लीज। और थोड़ा बैडएस होता ना यार, मतलब कि समझ रहे हो, अभी सलमान भाई की movie होती है ना, एक से टाइगर होता ना, तो उनकी चार बार एंट्री होती है, चारों सॉलिड होती है। बट शाहरुख चाहते इसी में तहलका मचा देते हैं भाई। मुझे जो लगा मैंने ऑनेस्टली बताने की कोशिश की। Let me know your thoughts on this first blockbuster of India. क्या लगता है आपको कब तक हजार करोड़ घुस रही है ये film? अगले हफ्ते तक बाहुबली का रिकॉर्ड तोड़ देगी क्या है? है? pathaan सॉन्ग को ऑस्कर में भेज दे क्या अगला साल? नॉमिनेट नहीं होगा, जीत भी जाएगा। गोल्डन फोल्डन अवार्ड सब गया तेल लेने। Will go for Oscars. R R R, there's a challenge coming for you, bro. <laughs> Chill, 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 chill. बातें हैं बस। I'll see you in the next one. तब तक के लिए टेक केयर। मिलते हैं अगले Video में। टाटा।